Ranji Trophy के अपने पहले दो मुकाबले में खराब फॉर्म के कारण हार और ड्रॉ झेलने वाली बिहार की टीम के लिए तीसरा मुकाबला और भी ज्यादा चुनौतीपूर्ण होने वाला है। बिहार की टीम ने पहले दो मुकाबले में पटना के मोइनुल हक मैदान यानी कि अपने घर में मुंबई और छत्तीसगढ़ का सामना किया था, जहां पर बिहार की बल्लेबाजी टीम जो है, बल्लेबाजों जो है, जो है बिहार के, वो ताश के पत्तों की तरह बिखर गए थे। लेकिन अब बिहार की टीम जो है वो बिहार से बाहर यानी कि UP के मेरठ में UP की टीम का सामना करने वाली है। यानी कि बिहार के लिए चुनौती कई मायनों में है। एक तो जब अपने घर में बिहार की टीम खेल रही थी तो वहां भी बिहार का परफॉर्मेंस जो है वो एकदम निम्न स्तर का रहा था। अब दूसरी तरफ अब बिहार से बाहर यानी कि मेरठ के मैदान पर UP का सामना करने जा रही है बिहार की टीम, तो चुनौती बिहार के लिए कहीं ना कहीं और ज्यादा बढ़ गई है। और इन सब के बीच बिहार की टीम के लिए सबसे बड़ी चुनौती होने वाले हैं भारतीय तेज गेंदबाज Bhuvneshwar Kumar. जी हां, भारतीय तेज गेंदबाज Bhuvneshwar Kumar स्विंग के सुल्तान कहे जाते हैं और भारत के लिए सैकड़ों मैच खेल चुके हैं। वनडे हो, टी ट्वेंटी हो या फिर टेस्ट क्रिकेट, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काफी ज्यादा मैच खेल चुके हैं और Bhuvneshwar Kumar ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना लोहा खूब मनवाया है। कई इंटरनेशनल बल्लेबाजों की गिल्लियां बिखेरते नजर आए हैं Bhuvneshwar Kumar. हालांकि पिछले कुछ मैचों में खराब फॉर्म के कारण उन्हें भारतीय टेस्ट टीम से ड्रॉप कर दिया गया है, जिसकी वजह से करीब चार पांच साल बाद Bhuvneshwar Kumar जो है वो रणजी टीम, रणजी मुकाबला खेल रहे हैं और ऐसे में रणजी UP की रणजी टीम का हिस्सा है Bhuvneshwar Kumar. और Bhuvneshwar Kumar ने अपने पहले मैच में आठ विकेट चटका दिए हैं, यानी कि Bhuvneshwar Kumar ने अपने इरादे जो है वो साफ कर दिए हैं कि वो एक बार फिर से फॉर्म में लौट रहे हैं और पहले ही रणजी मुकाबले में Bhuvneshwar Kumar ने आठ विकेट चटके थे। अब बिहार की बल्लेबाजों के लिए एक बड़ा चुनौती होगा भारतीय तेज गेंदबाज Bhuvneshwar Kumar को खेलना। आपने देखा होगा पहले दो मुकाबले पटना के मोइनुल हक एकदम पाटा पिच, जहां पाटा पिच है यहां पर तेज गेंदबाजों का बोलबाला रहता है, उस मैदान पर भारतीय बिहारी बल्लेबाज जो हैं वो एकदम फ्लॉप साबित हुए थे। पहले मुकाबले के दोनों ही पारी में सौ रनों पर ऑल आउट हो गए थे, दूसरे मुकाबले में भी पहले पारी में एक सौ आठ रनों पर ऑल आउट हो गए थे और दूसरी पारी में दो सौ छब्बीस रन सात विकेटों के नुकसान पर बनाए थे। लेकिन ऐसे में जहां भारत बिहारी जो बल्लेबाज हैं वो तेज गेंदबाजी का सामना करते हुए संघर्ष करते हुए दिख रहे थे, वहां अब मेरठ के पिच पर Bhuvneshwar Kumar का सामना कैसे करेंगे ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि अब तीसरा मुकाबला बिहार की टीम को वापसी करनी होगी। पहले मुकाबले में उन्होंने हार का सामना किया था, दूसरे मुकाबले मौसम की वजह से किसी तरह वो ड्रॉ करने में सफल रहे थे, लेकिन तीसरे मुकाबले में उन्हें वापसी करनी होगी क्योंकि चौथा मुकाबला फिर केरल जैसी मजबूत टीम के सामने है, पांचवा मुकाबला जो है वो आंध्र प्रदेश जैसी टीम के सामने है। तो फिर जब UP के सामने जब बिहार के बल्लेबाज उतरेंगे, सामने Bhuvneshwar Kumar जैसे तेज गेंदबाज होंगे जिनका सामना करना होगा बिहार के बल्लेबाजों को, और बिहार के बल्लेबाजों के लिए एक बड़ी चुनौती होने वाली है। दूसरी तरफ अगर गेंदबाजों की बात करें तो गेंदबाजों के लिए भी चुनौती होने वाली है, क्योंकि UP के बल्लेबाज ध्रुव ध्रुव जुरेल जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं वो काफी ज्यादा फॉर्म में है और उनका सिलेक्शन जो है पच्चीस जनवरी से इंग्लैंड टेस्ट दौरे पर भारतीय टीम के लिए हुआ है, लेकिन वो 19 तारीख वाले मैच में संभवतः बिहार के सामने खेलते नजर आ सकते हैं, या फिर तमाम कई और ऐसे खिलाड़ी हैं UP के जो कि आईपीएल में लगातार मैच खेलते हैं, इंटरनेशनल स्तर पर भी बीच-बीच में मैच खेलते हैं, जैसे नीतीश राणा है, कई ऐसे खिलाड़ी हैं, उनका सामना करना होगा बिहार के लिए। तो कहीं ना कहीं बिहार के बल्लेबाज और गेंदबाजों के लिए तीसरे मुकाबले में चुनौती जो है वो और ज़्यादा बढ़ने वाली है और देखना है कि बिहार के बल्लेबाज क्या Bhuvneshwar Kumar के स्विंग का कुछ तोड़ निकाल पाते हैं या फिर उनका जो खराब फॉर्म है वो जारी रहता है। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।